Hello children, today I am going to explain the Mumbai Musician. Mumbai Mumbai एक शहर का नाम है जो कि महाराष्ट्र में है और यह महाराष्ट्र की कैपिटल यानी कि राजधानी भी है और म्यूजिशियन मैंने संगीतकार। अब इस चैप्टर का नाम Mumbai Musician ही क्यों हुआ, कोई और शहर क्यों नहीं हुआ? क्योंकि मुंबई जो है ये फिल्म सिटी के नाम से भी जाना जाता है और म्यूजिशियन यानी कि संगीत वहीं होगा जहाँ फिल्म होगी और म्यूजिशियन माने संगीतकार, तो द Mumbai Musician माने मुंबई का संगीतकार। Once upon a time there lived a donkey named Gopu. एक समय की बात है, एक गधा रहता था, उसका नाम था Gopu. He had worked for many years in the house of a farmer. उसने फार्मर यानी कि किसान के घर में बहुत साल तक काम किया था। He had carried many heavy sacks of corn and sugarcane from the farm to the factory. उसने बहुत भारी भारी सैक्स मैंने बोरे जो है मक्के के और शुगर केन गन्ने के कहाँ से कहाँ ले गया था वो फार्म यानी कि किसान के खेत से फैक्ट्री तक ले जाता था। He was now very tired and old. अब वो बहुत थक गया था। टायर्ड मैंने थक गया, थकना और ओल्ड मैंने बूढ़ा हो गया था। The farmer said to Gopu, you are a good donkey. किसान ने गोपू से कहा, तुम एक अच्छे गधे हो। Take this sacks of corn and go and see the world before you become too old. तुम क्या करो, ये जो कॉर्न है इसके बोरे को ले जाओ और दुनिया को देखो इससे पहले कि तुम बूढ़े हो जाओ। Gopu smiled and said goodbye. Gopu मुस्कुराया और उसने कहा अलविदा। He set off towards the city of Mumbai. वो मुंबई शहर की तरफ चला गया। I am good at music. मैं संगीत में अच्छा हूँ। I will go to music Mumbai and be a musician there. मैं मुंबई जाऊँगा और वहाँ एक संगीतकार बनूँगा। On the way he met a dog. रास्ते में उसे एक कुत्ता मिला। Where are you going asked Dopu. अब कुत्ते का नाम डोपू है। उसने पूछा तुम कहाँ जा रहे हो? I am going to Mumbai to be a musician. Would you like to come too asked Gopu. Gopu ने कहा मैं मुंबई जा रहा हूँ संगीतकार बनने के लिए, क्या तुम मेरे साथ आना पसंद करोगे? Yes I would replied Dopu. हम डोपू ने उसको जवाब दिया हाँ चलूँगा। Off went the two friends on the dusty road to Mumbai. वो दोनों मुंबई की तरफ जो डस्टी रोड थी उस तरफ उतर गए, उस तरफ चले गए। They saw a ball of fur in the middle of the road. उनको रोड के बीच में एक बॉल दिखी जिस जिसमें फर थे। Who are you they asked. उन्होंने पूछा तुम कौन हो? I am Furry the cat said the cat. उस बिल्ली ने कहा, कैट ने, बिल्ली ने कहा मैं फरी हूँ।
Would you like to come with us to become a musician क्या तुम हम मेरे हमारे साथ संगीतकार बनना पसंद करोगे? क्या तुम हमारे साथ आओगे संगीतकार बनने के लिए? Asked Gopu and Dopu together Gopu Dopu दोनों ने साथ पूछा। यहाँ पे देखिए, यह है गोपू, यह डोपू डॉग, गोपू डोंकी और यह cat furry cat. Oh I would have to come along replied Furry. Furry ने कहा हाँ मुझे uh, मतलब पसंद है, ठीक है। So off went the three become three together to become music Mumbai musician. तो वो दोनों, वो तीनों, अब तीन हो गए ना, वो तीनों कहाँ चले? मुंबई चले गए संगीतकार बनने के लिए, तीनों साथ में चले गए। Soon they met Koko the cock. उनको रास्ते में कौन मिला? कोको मिला, जो कि एक कॉक है। I love music and wish to join your band. मुझे म्यूजिक पसंद है और मैं तुम्हारा बैंड ज्वाइन करने की इच्छा रखती हूँ। They all reach house with light. वो सब एक घर में पहुँचे जहाँ पे क्या थी? लाइट जल रही थी। They were tired and hungry. वो थक गए थे और हंग्री यानी कि भूखे भी थे। They peeped into through the window and saw a table with delicious food. Peeped मैंने झांकना, तो उन सबने झांका कहाँ से? थ्रू द विंडो से झांका और देखा कि टेबल में क्या था? डिलीशियस यानी कि स्वादिष्ट खाना था। They decided to sing to let the people inside know that they were musician. उन्होंने ये डिसाइड किया, ये तय किया मतलब कि वो लोग गाएँगे और जिससे कि जो अंदर है लोग वो समझ जाएँगे, वो जान जाएँगे कि ये लोग क्या है, ये संगीतकार हैं। They sang, उन्होंने गाना शुरू किया। The people inside through the ghost thought, the people inside thought that ghost had come to scare them. जो अंदर लोग थे उन्होंने सोचा कि घोस्ट यानी कि भूत आ गया उन्हें स्केयर यानी कि डराने के लिए। They ran away as fast as they could. वे भागे, इस जितने तेज वो भाग सकते उतने तेज वो भागे। Gopu Dopu and Furry went into the house and ate the food. Gopu Dopu Furry जो है वो घर के अंदर गए और उन्होंने खाना जो था वो खा लिया। Till they could eat no more. उतना खाया कि उससे ज़्यादा वो खा नहीं सकते थे, यानी कि पेट भर के खा लिया। यहाँ पे देखिए पिक्चर है हाउस की, यहाँ पे पीपल दिख रहे हैं जो कि भाग रहे हैं, तो ये डर के भाग रहे हैं। यहाँ पे स्टोरी कंप्लीट हुई। न्यू वर्ड्स हैं, टायर्ड मैंने थका हुआ, म्यूजिशियन मैंने संगीतकार, पीप्ड मैंने झांकना, डिलीशियस मैंने स्वादिष्ट, घोस्ट मैंने भूत और स्केयर मैंने डराना।
इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। फर्स्ट है why did the farmer tell Gopu to see the world farmer ने क्यों कहा था गोपू को वर्ल्ड देखने के लिए? तो यहाँ पे हम इसके, यहाँ पे स्क्रीनशॉट यहाँ पे आप देख सकते हैं। The farmer tells Gopu to see the world as they was now very tired and old. Next है why did Gopu Dupu and Fari want to go to Mumbai क्यों जाना चाहते थे वो Mumbai? Gopu Dupu and Fari wanted to go to Mumbai to be musician. Next है why did the people in the house ran away क्यों भागे वो घर के लोग? The people in the house ran away because they thought that ghost had come to scare them. अब हम करेंगे इसमें एक बॉक्स बना है दो, जैसे शॉर्ट ई वर्ड्स। अब जहाँ पे ई शॉर्ट आ रहा है, जैसे लेग ई शॉर्ट आ रहा है, ऐसे में अगर डी बोलूँगी तो ई लंबा खींच रहा है। जहाँ पे शॉर्ट वर्ड आएगा वहाँ पे आपको भरना है। जैसे यहाँ पे शॉर्ट ई वर्ड है, ऐसे शॉर्ट आई वर्ड है, जहाँ पे आई शॉर्ट आएगा, ठीक है, जैसे पिग। और जहाँ पे आई बड़ा आएगा, आई स्माइल, तो वो नहीं भरना है। इस तरह से short E word, short I word, फिर long E word, long I word. First जैसे लेग है, लेग के बाद आप नेस्ट भी यहाँ पे आ सकता है, nest, N E S T, ठीक है। और यहाँ पे आ सकता है वेल, क्योंकि शॉर्ट है तो W E L L, short word. और क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे और आएगा bell, B E L L, short word. ऐसे ही नीचे पिग, पिग में आएगा आपका fish, short, F I S H, fish. ऐसे ही हिल शॉर्ट आ रहा है, लिप, लिप में भी शॉर्ट है, ठीक है। ऐसे लॉन्ग ई वर्ड है, लॉन्ग जो ई आ रहा है जैसे डीप, डीप, डीप बड़ा आ रहा है, तो यहाँ पे आप, आपका आ रहा है स्ट्रीट, ये स्ट्रीट आ रहा है। और, और भी आ सकता है शीड, ये भी आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है स्माइल, लॉन्ग स्माइल, ऐसे यहाँ पे आएगा डाइस, बड़ा है, ठीक है। और लाइन इसमें खींच रहा है, काइट, तो इस तरह से यहाँ पे आपको कंप्लीट करनी एक्सरसाइज। यहाँ पे है do you play any musical instrument, क्या तुमने किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से प्ले किया बजाया है, तो yes I play and play musical instrument. If no which instrument do you want to learn, अगर आप आपका आंसर ऊपर नो है तो आप लिखो आई वो I would like to play drum या I would like to play piano, जो आपको अच्छा लगे वो लिखना है। नीचे अपोजिट वर्ड है, जैसे मदर है, अब मदर का अपोजिट क्या होगा, फादर, तो F A T H E R. Next uncle का आंटी, A U N T Y. Next lion का lioness L I O N E S S. Next king का queen Q U E E N. Next man का woman W O M A N. ऐसे ग्रैंडफादर का grandmother M O T H E R mother. Okay, grandmother M O grand वहाँ से लिखना है टी एच ई आर। तो इस तरह से हमारी स्टोरी यहाँ पे कंप्लीट हुई। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करिए। बस, ओके, बाय बाय।